हेलो दोस्तों, आज के इस नए वीडियो में स्वागत है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हम STARDELTA STARTER का पावर वायरिंग देखेंगे, ठीक है। तो मैंने पहले से ही बना रखा है और इसको समझते हैं। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, कमेंट्स कर दें, ठीक है। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये अपना रेड, रेड, येलो, ब्लू तीन फेज होते हैं। तो मैंने रेड के लिए रेड कलर, येलो के लिए हमने यहाँ पे ये जो कनेक्शन यूज किया है वो ब्लैक कलर से शो किया है, और ब्लू के लिए बी फेज के लिए ब्लू कलर, ठीक है। अब यहाँ पे आप देखिए कि यहाँ पे तीन कॉन्टेक्टर हैं, मेन कॉन्टेक्टर, डेल्टा कॉन्टेक्टर और स्टार कॉन्टेक्टर, ठीक है। और ये अपना मोटर टर्मिनल है। मोटर टर्मिनल में टोटल छः पॉइंट है कनेक्शन के लिए, ठीक है। छः टर्मिनल है, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक। मैं इसको, इसको लिख देता हूँ। जैसे ये अपना मान लीजिए एल वन है, ये एल टू है, ये एल थ्री है, तो ये क्या है, टी वन है, टी टू है, टी थ्री है, ठीक है। तो टोटल छः टर्मिनल है मोटर का। और यहाँ पे आप देखिए स्टार कॉन्टेक्टर में यहाँ पे हमने देखिए ये जो तीनों टर्मिनल हैं हमने इसको शॉर्ट किया है। क्या किया है, शॉर्ट किया है वायर से। और वायर से आप इसको शॉर्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो शॉर्ट करना पड़ता है। तो अब इसको समझते हैं कि अपना जो मोटर होता है थ्री फेज मोटर, उसको STARDELTA STARTER में चलाने की क्या ज़रूरत है। तो सबसे पहला उसका रीज़न ये है कि अपना जब मोटर स्टार्ट होता है, जब वो सत्तर से अस्सी परसेंट अपना स्पीड वो अचीव कर लेता है, तब देखो सबसे पहले आप जब आप बटन प्रेस करते हो तो उस समय क्या होता है कि आपका स्टार कॉन्टेक्टर लगता है, ठीक। उसके बाद मेन कॉन्टेक्टर लगता है। जब मैं स्टार और मेन कॉन्टेक्टर लग जाते हैं और मोटर अपना सत्तर से अस्सी परसेंट स्पीड अचीव कर लेता है, प्राप्त कर लेता है, उसके बाद क्या होता है कि स्टार कॉन्टेक्टर की सप्लाई होल्डिंग छूट जाती है। फिर उसके बाद अपना डेल्टा कॉन्टेक्टर लग जाता है, ठीक। तो हाँ, यहाँ पे हम इसका ये तो पावर वायरिंग है, कंट्रोल वायरिंग में आप देखेंगे ये तीन कॉन्टेक्टर प्लस उसमें टाइमर भी होता है, ठीक है। तो चूँकि हम पावर वायरिंग कर रहे हैं तो हम यहाँ पे सिर्फ कॉन्टेक्टर, कॉन्टेक्टर, कॉन्टेक्टर का ही फंक्शन होता है पावर वायरिंग में, ठीक है। और ये अपना मोटर है, इस मोटर में टोटल छः टर्मिनल है, तो आप समझ गए। इसके बाद अब यहाँ पे देखो ये जो स्टार कॉन्टेक्टर का ये वाला साइड है, ठीक है, उसको शॉर्ट किया गया है। तो अब देखो होता क्या है कि आप एक चीज़ यहाँ पे ऑब्जर्व करना कि देखना ये जो रेड वाला फेज है ना, आर टर्मिनल एल वन में, एन वन में कनेक्ट है, तो यहाँ पे देखो टी वन में बी फेज कनेक्ट है। ऐसा क्यों किया गया है? आप यहाँ पे देखो येलो फेज है, वाई वाला, वाई के साथ आर फेज कनेक्ट है टर्मिनल में, ठीक है। और यहाँ पे एल थ्री और टी थ्री का जो अंतर इस कॉइल होता है मोटर के, तो उसका जो उसमें दो टर्मिनल होता है, तो एल थ्री और टी थ्री है, तो उसमें एक तरफ बी फेज कनेक्ट किया गया, एक तरफ वाई फेज कनेक्ट किया गया। तो ऐसा क्यों किया गया? देखो होता क्या है कि इसको मैं यहाँ पे भी इसको कर देता हूँ अच्छे से। जैसे देखो एल वन और टी वन, तो यहाँ पे क्या है आर और बी, यहाँ पे आर फेज है और इधर बी फेज है, ठीक। और यहाँ पे देखो एल टू और टी टू में वाई और आर है, इधर वाई है इधर आर फेज है। फिर इसके बाद एल थ्री टी थ्री में बी वाई, बी फेज और वाई फेज। अब आप यहाँ पे देखो कि ये जो अलग अलग है, ये फेज और ये फेज अलग है, आर बी, ठीक है। यहाँ पे वाई फेज और आर फेज है, यहाँ पे बी फेज है, यहाँ पे वाई फेज है। तो एक ही कॉयल है, ये एक कॉयल है, इंडक्ट, इसमें एक इंडक्ट जो मोटर है, मोटर में कॉयल होता है, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखो इस कॉयल के दो टर्मिनल होंगे, एक ये और एक ये, तो दोनों टर्मिनल पर अलग अलग फेज कनेक्ट किया गया है, ठीक है। यहाँ पे देखो इन दोनों, इस कॉयल के भी दोनों टर्मिनल पर अलग अलग फेज है, why are है, इस कॉयल के भी टर्मिनल पे अलग अलग फेज है, बी वाई, ठीक है। ऐसा कि इसलिए किया गया है क्योंकि आपका किसी भी एक इंस्टेंट पे जो वोल्टेज होता है दोनों फेज में वो सेम नहीं होता है, ठीक है। आप इसको इस तरह समझो कि यदि आपका देखो, यदि आप यहाँ पे आर फेज यहाँ पे भी कनेक्ट कर देते, आर फेज यहाँ पे भी कनेक्ट कर देते, तो होता क्या कि दोनों का पोटेंशियल सेम हो जाता, वोल्टेज पोटेंशियल डिफरेंस दोनों एंड पे सेम हो जाता, जिसकी वजह से इसमें कोई करंट फ्लो नहीं होता। करंट फ्लो नहीं होगा तो मैग्नेटिक फ्लक्स क्रिएट नहीं होगा, मैग्नेटिक फ्लक्स क्रिएट नहीं होगा तो आपका मोटर रोटर रोटेट नहीं करेगा, ठीक है। होता क्या है कि जब आप अलग-अलग फेज कनेक्ट कर देते हो, अलग-अलग फेज कनेक्ट करते हो, तो उसमें क्या होता है कि, कि, कि किसी भी इंस्टेंट पर, मतलब एक इंस्टेंट पर मान लो उसमें दोनों फेज में जो वोल्टेज का पोटेंशियल डिफरेंस होता है, कुछ ना कुछ उसमें पोटेंशियल डिफरेंस होता है, ठीक है। दोनों फेज में एक, दोनों फेज में एक सेम पोटेंशियल नहीं होगा, थोड़ा बहुत डिफरेंस होगा। उस थोड़ा बहुत डिफरेंस की वजह से इसके अंदर करंट फ्लो करेगा, करंट की वजह से मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट होगा, और वो जो मैग्नेटिक फील्ड होगा वो रोटेटिंग नेचर का होगा, और उस रोटेटिंग नेचर की वजह से जो आपका रोटर है वो भी आपका रोटेट करेगा, ठीक है। तो इसका यही मेन लॉजिक है। और ये मे-, मे-, ये जो, ये जो वायरिंग है, ये पावर वायरिंग है, ये हर जगह आपको मोटर को, बड़े मोटर को चलाने के लिए यूज होता ही होता है, ठीक है। तो इसमें एक चीज़ और पूछा जाता है कि जैसे कि एक एचपी का मोटर है तो कितना करंट लेगा, थ्री फेज। थ्री फेज को मैं, मैं भी बता देता हूँ आपको। जैसे कि कोई थ्री फेज मोटर है, क्या है, थ्री फेज मोटर है, ठीक है। तो एक एचपी का मोटर जो होता है वह डेढ़ एम्पियर करंट लेता है, ये मोटा मोटी कैलकुलेशन है, ठीक है, डेढ़ एम्पियर करंट लेता है, ठीक है। अब आप देखो, यदि आपका ठीक है, तो एक एचपी का मोटर डेढ़ एम्पियर करंट लेता है। यदि आपका अब इसमें STARdeltaStarter में कैसे इसका करंट निकालेंगे, कितने ओवरलोड को सेट, ओवरलोड रिले को सेट करने के लिए इसमें भी हमें करंट निकालने का ज़रूरत पड़ता है। तो हम मान लो ये अपना तीस एच पी का मोटर है, थर्टी एच पी का, कितने का मोटर है, तीस एच पी का मोटर है। तो ये कितना करंट लेगा, thirty into one point five. तो इसको जब सॉल्व करोगे तो कितना हो जाएगा, फोर्टी फाइव एम्पियर। ठीक है, फोर्टी फाइव एम्पियर, ये फोर्टी फाइव एम्पियर है, फोर्टी फाइव एम्पियर यह मोटर करंट लेगा। लेकिन अब आप देखो, अब, अब आपको अब इसमें यह पूछा जाएगा कि आपका इस फेज में, इस फेज में, इस फेज में, इस फेज में कितना करंट होगा। तो आपको करना क्या है कि इस 45 का आप हाफ, आपको हाफ करना पड़ेगा। ठीक है, जब आप हाफ करोगे तो आपका लगभग आएगा 22.5, ठीक है, साढ़े बाईस एम्पियर। ठीक है, तो साढ़े बाईस एम्पियर आएगा। अब इसका हाफ कर दो, 45 डिवाइडेड बाई 2, साढ़े बाईस एम्पियर। देखो अब होता क्या है कि आपका यहाँ पे देखो, यहाँ पे 45 एम्पियर आएगा, इसमें भी 45 एम्पियर, इसमें भी 45 एम्पियर। ठीक है, लेकिन अब यहाँ पे क्या होता है कि वही करंट है जो दो भागों में बढ़ जाता है। ठीक है, एक करंट तो ये हो गया और एक करंट इधर से जो जा रहा है। ठीक है, तो ये, ये दोनों करंट ऐड होके वो यहाँ पे देखो 45, 45, 45, लेकिन जब आप इसमें मेजर करोगे तो इसमें आपका कितना आएगा, साढ़े बाईस एम्पियर, साढ़े बाईस एम्पियर, इसमें भी आएगा साढ़े बाईस, इसमें भी आएगा साढ़े बाईस। ठीक है, इसमें भी आप मेजर करोगे तो आपका आएगा साढ़े बाईस एम्पियर, इसमें भी मेजर करोगे तो साढ़े बाईस एम्पियर, इसमें भी मेजर करोगे तो साढ़े बाईस एम्पियर। ठीक है, तो इस तरह से आपको इसमें करंट का वैल्यू निकालना है। यदि यही सिर्फ ये तो इसमें अच्छा टर्मिनल है तो आप यहाँ पे देखो ना करंट डिवाइड हो जा रहा है। ठीक है, तो आप यहाँ पे देखो कि एक, एक तो करंट, एक करंट ऐसे आएगा, ठीक, और एक करंट इधर से भी है। ठीक है, तो इसमें भी साढ़े बाईस एम्पियर इधर से और इधर से भी आप समझ सकते हो साढ़े बाईस एम्पियर। तो इस तरह से आपका इसमें three phase motor stardeltastarter में उसका करंट निकालते हैं। ठीक है, तो हमने इसका यहाँ पे पावर वायरिंग समझा है। अब, अब देखो इसका हम कंट्रोल वायरिंग समझेंगे। तो कंट्रोल वायरिंग में हम जब देखेंगे उसका कंट्रोल वायरिंग बनाएंगे तो उसमें हम देखेंगे कि आपको तो अभी मैं बता दिया, सबसे पहले क्या होता है, स्टार कंडक्टर लगता है, फिर मेन कॉन्टेक्टर लगेगा। जब मोटर आपका 70 से 80% स्पीड प्राप्त कर लेगा तो उसके बाद स्टार की होल्डिंग, स्टार कंडक्टर की होल्डिंग छूट जाएगी और अपना ये डेल्टा कंडक्टर लग जाएगा और, और उसके बाद मेन और डेल्टा कंडक्टर लगा रहेगा। ठीक है, जब तक आप मोटर को ऑफ नहीं करते हो। तो इस तरह से इस, इस तरह से ये अपना stardeltastarter contact motor की जो कंडक्टर है वर्क करते हैं। इसका कंट्रोल वायरिंग देखते हैं। ठीक है, अब तक के वीडियो में हमने देख चुका था कि STARDELTA STARTER का पावर वायरिंग कैसे करते हैं, ठीक है। अब हम देखेंगे STARDELTA STARTER का कंट्रोल वायरिंग कैसे देखेंगे, कैसे करेंगे, ठीक है। तो आपको यहाँ पे देखो मैंने पहले से ही बना के रखा हुआ है, ठीक है, इसका कंट्रोल वायरिंग। और आप यहाँ पे देखो कि यहाँ पे टोटल तीन कॉन्टेक्टर यूज किए हैं, C one, C two, C three. C one अपना स्टार कॉन्टेक्टर है, सी टू डेल्टा कॉन्टेक्टर है and C three main contactor है, और उसके साथ ही एक यहाँ पे टाइमर यूज किया गया है, ठीक। यहाँ पे देखो लेफ्ट साइड में फेज और राइट ये और ये राइट साइड में अपना न्यूट्रल के लिए, ठीक है। आप वहाँ से न्यूट्रल का कनेक्शन दो और इधर फेज से आप अपना फेज सप्लाई दो, ठीक है। अब देखो अब स्टार्ट करते हैं। ये आपका ओवरलोड रिले है, ये 95 96, ठीक है। ये 95 96 क्या होता है आपका एनसी रहता है, ठीक है, ये एनसी रहता है, ठीक है। ये सिंबल है आप, ठीक है, ये ओवरलोड रिले है और इसका इस तरह से सिंबल यूज करते हैं, ठीक। अब आप इसके साथ, इसके आगे देखो एक स्टॉप बटन है, start, start, stop push button है और एक ये स्टार्ट पुश बटन है, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखो एक स्टॉप पुश बटन, एक स्टार्ट पुश बटन, टाइमर। तो होता क्या है, स्टा-, स्टॉप पुश बटन आपका एनसी में हमेशा रहेगा और नॉर्मली, और ये स्टार्ट पुश बटन एनओ में। होता क्या है कि जब ऐसे ही आप स्टार्ट पुश बटन दबाते हो तो ये एनओ का एनसी बनता है। एनसी जैसे ही बनेगा वैसे ही आपके यहाँ पे देखो टी वन का एनसी है, टाइमर का एनसी है और ये सी टू का एनसी है। तो यहाँ पे, यहाँ पे एनसी दोनों क्लोज हैं। जैसे ही आप पुश बटन दबाते हो स्टार्ट का तो सीधे आपका स्टार्ट कॉन्टेक्टर पे सप्लाई जाती है। जैसे ही सी वन पर सप्लाई जाएगी वैसे ही आपका यहाँ पे टाइमर भी ऑन हो जाएगा, ठीक है। और ये जो स्टार कॉन्टेक्टर सी वन है उसका जो एन ओ कॉन्टैक्ट है एन ओ एन सी में हो जाएगा। जैसे ही ये एन सी होगा तो यहाँ पे देखो ये एन ओ का एन सी हुआ तो ये सप्लाई यहाँ सी थ्री को जाएगी, ठीक है। और उसी समय ये जो सी वन है कॉन्टेक्टर का एन सी है ये एन ओ हो जाएगा, तो यहाँ पे सी टू पे सप्लाई नहीं जाएगी और वो सारा जो सप्लाई है वो सी थ्री पे चला जाएगा, ठीक है। जैसे ही सी थ्री पे सप्लाई जाएगी उसका एन ओ एन सी बनेगा, इस कॉन्टेक्टर का एन ओ एन सी बन जाएगा और वो जो है यहाँ से इसका सप्लाई कंटिन्यूस इसको मिलता रहेगा, ठीक है। और ये अब उसके बाद क्या होगा, आप तो दबा के इसको पुश बटन दबा के तो छोड़ दिए। अब उसके बाद क्या होगा कि जैसे ही टाइमर का आपने यहाँ पे देखा कि पहले स्टार कॉन्टेक्टर लगा, फिर मेन कॉन्टेक्टर लगा, ठीक है, इस कंट्रोल वायरिंग में। फिर उसके बाद जैसे इस टाइमर का एनसी होगा, एनसी टाइम पूरा होगा तो एनसी का एनओ हो जाएगा, ठीक है। तो ये एनओ हो जाएगा तो इसके सी वन जो कॉन्टेक्टर है उसकी सप्लाई छूट जाएगी, उसको सप्लाई नहीं जाएगी। तो जैसे ही नहीं जाएगी तो उसकी होल्डिंग छूट जाएगी, नहीं जाएगी सप्लाई तो उसका जो, जो ये जो सी वन का एनओ है, जो एन सी बना हुआ था अब क्या हो जाएगा, एन ओ हो जाएगा। तो जो सप्लाई है यहाँ से तो कट गया, इधर से भी सप्लाई नहीं आ रहा, इधर से भी सप्लाई नहीं आ रहा, तो इसका सप्लाई नहीं जाएगा, तो ये टाइमर और सी वन ऑफ हो जाएगा। फिर उसके बाद क्या होगा कि ये स्टार कॉन्टेक्टर ऑफ हो गया तो उसका जो एन सी है, एन सी से ये इधर का जो ये मेन कॉन्टेक्टर तो होल्ड है ही, तो इसका जो सप्लाई जो, जो फेज है सप्लाई है वो फिर ये यहाँ से सी वन के एन सी से होते हुए सी टू डेल्टा कॉन्टेक्टर में चला जाएगा, अपना डेल्टा कॉन्टेक्टर लग जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से ये वर्क करता है। तो होता है क्या, सबसे पहले स्टार कॉन्टेक्टर लगे, जैसे आप पुश बटन दबा के छोड़ते हो स्टार लगेगा, फिर मेन लगेगा, फिर उसके बाद थोड़ी देर बाद जब टाइम पूरा हो जाएगा तो आपका सी वन और टाइमर ऑफ हो जाएगा, C two C two delta contactor लग जाएगा, ठीक। इस तरह से अपना कंट्रोल वायरिंग करते हैं। और यहाँ पे देखिए आप यहाँ पे, यहाँ पे सी ये स्टार कॉन्टेक्टर के लिए ये डेल्टा कॉन्टेक्टर का एन सी यूज किए हैं। यहाँ पे, आ, स्टार यहाँ पे स्टार ये डेल्टा कॉन्टेक्टर के लिए स्टार कॉन्टेक्टर का एन सी यूज किए हैं। तो ये एन सी यूज करते हैं इंटरलॉकिंग के लिए। तो आपका देखो दोनों कॉन्टेक्टर ये सी वन और ये सी टू एक साथ कभी ऑन नहीं होंगे, ठीक है। इंटरलॉकिंग इसीलिए करते हैं क्योंकि यहाँ पे, यहाँ पे देखो इसका N C, N C use कर लिए, इसका भी एन सी, इसका भी एन सी, तो होगा क्या कि इन दोनों में से कोई ना कोई एक ऑन होगा तो दूसरा ऑफ होगा, ठीक है। तो इंटरलॉकिंग के जैसे सप्लाई क्या होती है कि जाएगी तो सप्लाई किसी एक ही पास जाएगी, नहीं तो ठीक है दोनों, दोनों पे एक साथ सप्लाई नहीं जाएगी, ठीक है। तो इसको बोलते हैं इंटरलॉकिंग। यह रिवर्स फॉरवर्ड स्टार्टर में भी इंटरलॉकिंग यूज करते हैं ताकि दोनों इंटरलॉकिंग यूज करते हैं ताकि दोनों कॉन्टेक्टर पर रिवर्स और रिवर्स कॉन्टेक्टर और फॉरवर्ड कॉन्टेक्टर में दोनों पे एक साथ सप्लाई न जाए, ठीक है। तो इस तरह से अपना ये STARDELTA STARTER का कंट्रोल वायरिंग देखे, हमने देखा था पीछे पिछले में कि हमने वहाँ पर पावर वायरिंग भी देखा, ये हमने कंट्रोल वायरिंग भी देखा, ठीक है। तो बहुत जगह इसका मोटर का यूज़ होता है, तो ये ईजी भी है, ठीक है। तो आज के वीडियो में बस इतना भी, बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, thank you. यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, कमेंट्स।